Hello friends, welcome to Invest Expert. और आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस प्रकार से आप पाँच सौ रुपये से SIP स्टार्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ आप करोड़पति की जर्नी भी स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे दूसरा ये बताऊंगा किस प्रकार से आपको इन्वेस्ट करना है और कितना इन्वेस्ट करना है, कितने इंटरेस्ट रेट से, ताकि वहाँ पे आप आसानी से करोड़पति बन पाएँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपका किसी प्रकार का डाउट एंड कन्फ्यूजन बिल्कुल भी ना रहे। अगर आपने फिलहाल अभी अभी कहीं पे जॉब स्टार्ट किया है तो अभी से आप SIP करना स्टार्ट करें ताकि आने वाले टाइम पे आपके पास एक बड़ा अमाउंट वहाँ पे कम्युलेट होता जाए, उस अमाउंट का आसानी से आप यूज कर पाएँ। मोस्टली लोगों के साथ क्या होता है कि जब भी वो जॉब करते हैं तो पाँच साल सात सालों में जो भी पैसा अर्निंग करते हैं वो अपनी शादी में खर्च कर देते हैं। फिर बाद में शादी होने के बाद अपनी फैमिली, मेडिकल, स्कूल, कॉलेज सब पे एक्सपेंस होने लगता है। और लास्ट में देखा जाए तो जब वो जॉब छोड़ते हैं साठ साल की उम्र में तो उनके पास कोई बड़ा अमाउंट नहीं होता है कि उससे वो कुछ कर पाएँ, या तो वो बड़ा अमाउंट भी नहीं होता है कि वहाँ पे अपने आने वाले टाइम पे खर्च भी चला पाएँ और उन्हें दिक्कत होने लगती है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा ताकि आपको ये सभी चीज़ों का सामना ना करना पड़े। यहाँ पे मैं आपको वन बाय वन पूरा समझाने वाला हूँ। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में लास्ट में वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं। कुछ कैलकुलेशन मैंने लिए हैं, इस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पे मंथली इन्वेस्टमेंट मैंने रखा हुआ है पाँच सौ रुपये से। तो अगर आप अभी अभी जॉब ज्वाइन किए हैं, बीस इक्कीस साल के हैं, तो अभी से आप स्टार्ट करते हैं तो रिटायरमेंट तक की एज के लिए आपके पास चालीस साल है, मतलब साठ साल में रिटायर होंगे। तो तो यहाँ पे देखिए पाँच सौ रुपये से हमने लिया है कैलकुलेशन, जो कि बारह परसेंट का इंटरेस्ट रेट है। बारह परसेंट आसानी से इंडेक्स फंड में, जो कि निफ्टी के अंदर या तो बैंक निफ्टी के अंदर या तो सेंसेक्स के अंदर जो इंडेक्स फंड होते हैं उसमें आसानी से बारह तेरह परसेंट पंद्रह परसेंट तक का रिटर्न देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो है हम यहाँ पे लिए हैं बारह परसेंट, उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है तीस साल, मतलब बीस इक्कीस साल में आप स्टार्ट कर रहे हैं तो ये करीबन पचास साल की जर्नी होगी, जहाँ पे एक लाख अस्सी हज़ार आप टोटल इन्वेस्ट कर रहे हैं और यहाँ पे आपको रिटर्न मिल रहा है लगभग सोलह लाख रुपए। और यहाँ पे देखा जाए तो अट्ठारह लाख का अमाउंट है। ये पाँच सौ रुपये उनके लिए है जो बहुत कम इन्वेस्ट करना चाहते हैं या तो उतना अमाउंट उनके पास है नहीं कि वो इन्वेस्ट कर पाएँ। तो फिलहाल यहाँ पे आपको मैं बताने वाला हूँ करोड़पति की जर्नी। तो यहाँ पे उसके लिए फार्मूला है fifteen fifteen and fifteen, fifteen fifteen and fifteen. ये रूल क्या कहता है कि पंद्रह हज़ार रुपये आपको हर महीने पंद्रह परसेंट के इंटरेस्ट रेट से पंद्रह सालों के लिए आपको जो है वहाँ पे इन्वेस्ट करना है। तो इन पंद्रह सालों में ही आप जो है करोड़पति बन जाएंगे। अब करोड़पति जैसे मैंने बताया लास्ट में ये जो बड़ा अमाउंट है आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा जब आप जॉब से रिटायरमेंट हो जाएंगे। तो, तो यहाँ पे ये भी कैलकुलेशन हम देख लेते हैं और साथ में ही बताऊंगा कि अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये नहीं जमा करना चाहते तो उसके लिए क्या करना है। तो यहाँ पे फ़िलहाल हम जो है पंद्रह हज़ार रुपये देख रहे हैं, तो ये पंद्रह हज़ार रुपये और यहाँ पे ये जो है पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट रेट जो कि पंद्रह सालों के लिए रहेगा।
तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि हमने पंद्रह हज़ार रुपये पंद्रह परसेंट के इंटरेस्ट रेट से पंद्रह सालों के लिए जमा किया, तो यहाँ पे करीबन हमें एक करोड़ का अमाउंट मिल रहा है, मतलब अगले पंद्रह साल में ही हम करोड़पति बन सकते हैं। तो देखिए जब आप पंद्रह हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ज़रूरी है कि वहाँ पे आप जो है हर महीने जमा कर रहे हैं तो आपके पास पैसा कम है, लेकिन अगले साल से ये भी सोचिए आपका इंक्रीमेंट होगा तो आपको जो आप जमा कर रहे हो पंद्रह हज़ार ही जमा करना है, लेकिन इंक्रीमेंट होने की वजह से आप पाँच छः सालों में ही जो पंद्रह हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं उसको आप कवर कर लेंगे, मतलब आपका जो अमाउंट मिल रहा था पैसा वो पाँच सालों बाद सेम वही मिलने लगेगा। तो उसके अकॉर्डिंग आप ये भी सोचिए। लेकिन आप पंद्रह हज़ार नहीं जमा करना चाहते, सोचते हैं कि मैं इतना ना करूँ और इतना इंटरेस्ट रेट ना मिले और इतने सालों को मैं थोड़ा सा बढ़ा दूँ तो कितने साल में मैं करोड़पति बनूंगा, तो वो भी देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे जो है मैं इसको कर देता हूँ दस हज़ार कि ठीक है भाई हम दस हज़ार रुपये जमा करेंगे और इंटरेस्ट रेट हमें करीबन बारह परसेंट ही मिल रहा है और यहाँ पे इसको हम बीस साल कर देते, पाँच साल और बढ़ा देंगे। तो ऐसा करने से अगले बीस सालों में भी आप यहाँ पे देखा जाए तो एक करोड़ रुपए कमा सकते हैं। अब यहाँ पे जो है इस तरह हो गया कैलकुलेशन। आप सोचो कि मैं यहाँ पे दस हज़ार रुपये भी इन्वेस्ट नहीं कर सकता हूँ, पाँच छः हज़ार में लिमिटेड रहना चाहता हूँ, तो इसके लिए भी देखिए इसको पाँच हज़ार कर देते हैं। तो यहाँ पे इंटरेस्ट रेट हम सेम रखते हैं, इसको हम तीस सालों के लिए कर देते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने तीस साल के लिए किया तो तीस साल में इंटरेस्ट रेट थोड़ा कम मिलेगा, तो यहाँ पे इसको हम फिर वापस से कम कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए पंद्रह सालों के लिए हम कर रहे थे तो हमने इंटरेस्ट रेट पंद्रह परसेंट रखा था, बीस सालों के लिए किया तो हमने बारह कर दिया, और ये तीस सालों के लिए हमने किया है तो तीस साल के अंदर हमने यहाँ पे कर दिया दस परसेंट। तो यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये सिर्फ जमा कर रहे हैं। तो ये समझिए आप कि आपकी एज बाईस तेईस साल चौबीस साल है, या तो आप समझिए पच्चीस छब्बीस साल है, ठीक है कोई बात नहीं, तो तीस सालों के अंदर आप पचपन छप्पन साल के हो जाएंगे। तो यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये हर महीने जमा करना है दस परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे तीस सालों के लिए, तो पचपन छप्पन सालों में भी आपके पास एक करोड़ रुपए होगा। तो अब आने वाले टाइम पे इस एक करोड़ का क्या करना है, इसके लिए भी आपको बता देता हूँ। एक करोड़ का एक तो है कि आने वाले टाइम पे पंद्रह बीस सालों में धीरे धीरे करते आप शेयर मार्केट के बारे में सीख जाते हैं, तो इस पैसे से आप इन्वेस्टमेंट कर करके स्टॉक में, इसमें भी आप जो है ट्रेडिंग करके पैसा निकाल सकते हैं। उसके बाद दूसरा है कि आपको ये सब नहीं करना, उतना रिस्क नहीं लेना है, तो मैं क्या करूँगा, तो उसके लिए आप जो है दूसरा तरीका है जो Mutual Fund में आप यहाँ पे SIP कर रहे थे वहाँ पे आप जो है लमसम अमाउंट में आप वहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो वहाँ पे भी दस ग्यारह परसेंट बारह परसेंट का ईयरली रिटर्न मिलता है। लमसम अमाउंट में भी करके आप अच्छा खासा रिटर्न कमा सकते हैं। और तीसरा है कि मुझे अब ये करना ही नहीं है तो मैं क्या करूँगा, तो इस एक लाख रुपए को मैं बैंक में एफडी कर दूंगा दो तीन अपने अलग अलग अकाउंट में। तो एफडी करता हूँ तो यहाँ पे जो रिटर्न मिल रहा है मुझे भी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट का मिल रहा है, तो सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट मिल रहा है। तो यहाँ पे ऑलरेडी हर महीने मुझे पचास हज़ार रुपये का सिर्फ एफडी से ही इंटरेस्ट रेट आता रहेगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप जो है आने वाले टाइम पे Mutual Fund स्टार्ट करके आसानी से आप एक जॉब कर रहे हैं फिर भी आप करोड़पति बन सकते हैं। अब आपको इन्वेस्ट किस प्रकार से करना है, कौन सा ऐप डाउनलोड करना है जिसके माध्यम से आप आसानी से कर पाएँ, इसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैं इन्वेस्ट करता हूँ वो करता हूँ Zerodha coin एप्लीकेशन से। तो Zerodha coin एप्लीकेशन ऑलरेडी मैंने यहाँ पे इंस्टॉल करके रखा हुआ है और कुछ अमाउंट इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, खुद इन्वेस्ट किया हूँ। उसके बाद मैं आपको ये प्रोसेस बता रहा हूँ इतना कुछ कैलकुलेशन करने के बाद। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक लाइक और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना तो आपके लिए बनता ही बनता है, और साथ में अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें ताकि उन लोग भी इस मेथड को सीख पाएँ। तो यहाँ पे देखिए पोर्टफोलियो में मैंने टोटल सेवन यहाँ पे Mutual Fund करके रखे हुए हैं। इसमें से एक्सिस Mutual Fund जो मैंने बाद में किए जो पचास हज़ार हैं, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे रिटर्न चल रहा है ढाई परसेंट के आसपास। ICICI Prudential Nifty fifty index fund जो मैं आपको बात कर रहा था, निफ्टी के अंदर या बैंक निफ्टी के अंदर या तो सेंसेक्स इंडेक्स के अंदर आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपको रिटर्न मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो यहाँ पे साढ़े सत्रह परसेंट का रिटर्न है ICICI Prudential Nifty fifty index fund में। ये फिलहाल अभी मैंने दो तीन तीन Mutual Fund अभी भी किए हैं जब मार्केट उन्नीस हज़ार पहुँच गया था उसके आसपास तब। तो यहाँ पे थोड़ा सा माइनस में है क्योंकि अभी ये हायर प्राइस में यहाँ पे बाय हुआ है। दूसरा यहाँ पे निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी आप देखोगे, ये पहले मैंने किया था, ये साढ़े सात परसेंट का रिटर्न है। मेरा ये सेट लार्ज कैप में मैंने किया था, ये बारह परसेंट के आसपास रिटर्न है। और ये कॉन टैक्स प्लान ये भी अभी अभी फिलहाल मैंने लिया है, तो तीन आप छोड़ दीजिए। इसमें दस दस हज़ार से मैंने स्टार्ट किया, स्टार्टिंग का दस हज़ार दस हज़ार दस हज़ार। अभी यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे आपको करना है तो सर्च करना है यहाँ पे सिंपली, और यहाँ पे जो आपको Mutual Fund आपने देख के रखा हुआ है, जैसे कि इंडेक्स फंड, यहाँ पे जैसे मैंने इंडेक्स डाला ऊपर ही आ गया, तो यहाँ पे सिंपली जो है इसमें ग्रोथ में करेंगे तो ज़्यादा बेटर, जैसे लिखा हुआ ग्रोथ इंडेक्स फंड, यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए राइट में लिखा है SIP, लेफ्ट में लिखा है बाय। बाय में ये होता है कि आपको लमसम अमाउंट करना है तब, और SIP करेंगे तो यहाँ से आप जो है इनिशियल अमाउंट कितना करना है, इंस्टॉलमेंट अमाउंट आपको कितना करना है, वीकली करना है कि यहाँ पे मंथली, तो आप मंथली कर सकते हैं। और यहाँ पे इंक्रीमेंट परसेंटेज है, मतलब हर साल कितना यहाँ पे परसेंटेज बढ़ जाएगा और कौन से दिन में करना है, और क्रिएट SIP करेंगे, क्रिएट SIP हो जाएगा। होने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे आता है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे ICICI प्रूडेंशियल निफ्टी फिफ्टी ये जो लिखा हुआ इंडेक्स फंड, अगर मुझे इससे विड्रॉल करना है, पैसे की जरूरत है तो क्या करूँगा, सिंपली इसमें क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद ये तीन डॉट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे रिडीम करूँगा, तो टोटल वहाँ पे जो भी मेरा अमाउंट हो विड्रॉल के लिए आ जाएगा और ये पाँच दिन के अंदर आपके अकाउंट में जो है क्रेडिट हो जाएगा ऑटोमेटिक। दूसरा, अगर मान के चलिए यहाँ पे जैसे मान के चलिए कि ये निफ्टी आईटी तीन परसेंट माइनस है, अब यहाँ पे दस हज़ार रुपये मैंने इन्वेस्ट किए हैं फिलहाल अभी पिछले वीक में, अगर मुझे लगता है कि ये माइनस में पाँच छः परसेंट चला गया है और मुझे वहाँ पे कम प्राइस में बाय करना है तो यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है, बाय मोर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अमाउंट जो आएगा, यहाँ पे आप इसे चेंज भी कर सकते हैं, दस हज़ार करना है तो दस हज़ार करके वापस से आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, बाई करेंगे तो वापस उसमें लोअर प्राइस में ऐड हो जाएगा। तो ये फैसिलिटी आपको Zerodha में बहुत आसानी से मिल जाता है, जहाँ पे आप अपने फंड को ईजिली मैनेज कर पाते हैं, कहीं बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जहाँ पे आप Zerodha काइट में DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं, आप स्टॉक भी फैसिलिटी देता है, आप स्टॉक में कर सकते हैं, पेटीएम में कर सकते हैं, धन ऐप में भी कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप जो है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके एक बड़ा अमाउंट जनरेट कर सकते हैं। उस अमाउंट से आने वाले टाइम पे आप उसे अच्छे से उपयोग कर पाएंगे और आपके लिए भी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वीडियो अच्छा लगे ना तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching video.